बुद्वार को अश्टमी थिए, रादाश्टमी भी है बुद्वार को, तुरवाश्टमी भी है बुद्वार को, और गवरी अश्टमी भी है बुद्वार को, और शिव महापुरान की कथा करती है, गणेश पुरान के तर्तिय अध्याय में बन्नन किया, बुद्वार के दि लोती न जो हरा मूँ आखा मूँ हरा कि कटोरी भरो उस पर गुड़ की एक खोड़ी गुड़ की बट्टी गुड़ की बाटी उस पर रखो पांच बेल पत्र रख लो और जिस बेटी को बहुत भारी बिमारी है कैंसर जैसा रोग भी है किडिनी लीवर जो भी उसके खराब ह कोई तकलिफ है बस वो कटोरी में मूंग लेकर उसमें गुड़ की खोड़ी रखकर पांच बेल पत्र रखकर बुद्वार और अश्टमी थी रादाश्टमी भी है तुरवाश्टमी भी है तुरवाश्टमी जिस दिन भगवान ने गनेश जी ने एक राक्षस का संगहार क पांच बेल पत्र जिसको बहुत बिमारी हो तमा, स्वास, खिड़नी आधिक आधिक पहूत बिमारी हो एकिस बार शरीर पर से उतार कर महराज सीधे हाथ में रखकर नाम, गोत रखकर खुद का बोल कर और भगवान से गनेश जी से बिंती गनेश्टमी थी ने गनेश्टमी कर कर अश्टमी थी थे के दिन, बुद्भार के दिन जो भी आ रही है, बहुत समय के बाद पढ़ रही है उस दिन उस कटोरी नई लेना, पुरानी कटोरी नहीं लेना, कोई कटोरी गण में नहीं हो, नहीं कटोरी और उसको गणेजी के मंदिर में पहुचा दीजी, एक मंदर में पंडेजी घीन के राइटी इढके निड़ी आपका उल्टा हाट हो गाटवी का सीधा जिका ठीज हुगा तो दर्शन करते हुझे UM प्र एłęखना सीधा आएगा इस हाथ के वहीं पर अर्थात क्मीन था रहतेना अगल्रा महराजी माराजी में औरries Nom अश्टमी को करकर देखना ग्यारस या फारस तक आपको अंतर मालूम पड़ जाएगा यह अश्टमी कुछ साधर्ण नहीं आ रही वुद्वार ना लो अगर एक्जाम में बैठ रहे हो सरकारी परिच्छा में बैठ रहे हो पास नहीं हो रहे नोकरी नहीं लग रही बहुत ज परिवार बंडल बनाओ उसकी माला बनाओ और देवी के मंदिर में माता जगदंबा के मंदिर में अर्थात जहां शंकर पारवती पून परिवार विराजमान हो ऐसे देवी के मंदिर में गनेजी के गले में वो माला अरपन करिया है अपना नाम बोलकर और जिस एक्जाम मे कर अपने कमरे में जहां पड़ते हो काच की फिलेट में उस फूल को रख दीजिए और दूसरे दिने एक्जाम के लिए चले जाएए आपको उसका फल अवश्य मिलेगा अवश्य मिलेगा आप उसमें उत्रिन होंगे फल प्राप्ट होगा दुरुबा सुक्र अनुबहु करा शिव महापुरान बहुत सुंदर व्याख्यान कर रही है एक निवेदा में आपको फिर कहूंगा बुद्वार के दिन अष्टमी तिफि पढ़ रहे है दुरुबास्तमी राधाश्तमी गवरी अष्टमी बुद्वार के दिन पढ़ रहे है जिसके घर में शांती ही ना रे नहीं हैं वो निवेधन हैं लाल वस्तुर में लाल ठूल रखकर उसमें थोड़ा धना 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 जानते हूं खड़ा धना आता है धना पाउडर नहीं धना रद्ना और पाँच गोल सुपाडी जो गोल सुपाडी होती है पूजन वाली सुपाडी पाँच पूजन वाली सुपाडी पाँच बेल पत्र इस लाल वस्त्र में रखकर धर के मद्य भाग में पूरे घर का केंद्र बिंदु मिला लो पूरे घर का नाभी कोण मिला लो पूरे घर का ना कर आजाता है उसके घर में कभी क्लेश नहीं होता सुख और शान्ती ये दोनों प्रविश कर जा जिनको शुगर की विमारी हो बीपी हो उनसे निवेदन करूंगा गणे जी का डात जो तूटा हुआ है उस तूटे हुए दात के भाग की और पांच दुरवा सफेद सफेद द पांच सफेद दुरवा तूटे हुए दात की और समर्पित कर दें बुद्वार के दिन अश्टमीती थी दुरवास्टमी के दिन दो पाहर में ठीक बारा वज़े वही दुरवा पांच मिनिट बाद उठा लें और उस दुरवा को एक एक दिन में